Hey guys, welcome back to the Spice Clinic. Guys, burger और चीज़ तो हम सबको पसंद होता ही है, पर आपने कभी ऐसा burger ट्राई करा है जिसमें इस तरह से चीज़ ऊपर से बह रहा हो? और यकीन मानिए ये बहुत ही डिलीशियस है। और अगर आप इस तरह के और रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। इसके लिए दो burger बंस लिए हैं, उनको हमने इस तरह से सेंटर में से स्लिट कर लेना है। रूटीन में जिस तरह से हम burger बनाने के लिए स्लिट करते हैं उसी तरह से इसको किया है। और इसके लिए मैंने दो पैटीज़ ली हैं, रेडीमेड वाली पैटीज़ ली हैं। अगर आप आ, घर पे भी बनाना चाहते हो तो बहुत इजी है। मैंने इसकी रेसिपी पहले शेयर कर रखी है, मैं ऊपर इसका लिंक और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक डाल दूँगी, तो उसको ज़रूर जाकर देख लेना। इस तरह से हमने इसको बटर में बंस को सेक लिया है। इसमें एक बन के लिए ना हम एक burger के लिए हम दो बंस का यूज़ करेंगे और फिर हमने इन पैटीज़ को फ्राई कर लेना है। पैटीज़ आप कोई भी ले लेना, अगर आप घर पे बना रहे हो तो उसको थोड़ी देर पहले बनाकर फ्रिज में रख देना, ताकि उसके जो ब्रेड क्रम्स हैं ना वो इस तरह से घी में निकले नहीं। इस तरह से हमने इसको तब तक फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। Burger बनाना तो हर एक को इजी ही लगता है और होता भी इजी है कि हमने burger बंस को अच्छे से सेका, पैटीज़ को फ्राई करा, उसके अंदर वेजिटेबल्स लगाई और हमारा burger तैयार हो जाता है। पर इसको हम थोड़ा डिफरेंटली बनाएंगे। देखिए हमारी पैटीज़ अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। अब हम इसके लिए मेन काम है जो हमारा, जो इसका हमने चीज़ बनाना है, जिसकी वजह से ये चीज़ वॉल्केनो burger बनेगा। उसके लिए मैंने एक चम्मच गार्लिक बटर लिया था और उसके अंदर एक ही चम्मच हमने रिफाइंड फ्लावर डालना है, यानी कि मैदा। उसको सिम आंच पर हमने हल्का सा हल्का सा कलर आने तक भूनना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। आपको यहाँ पे थोड़ा ब्राउन लग रहा होगा पर एज it is ये बहुत ब्राउन नहीं था। एक चम्मच हमने मैदा लिया, एक चम्मच हमने बटर लिया, उसके अंदर हमने एक कप डालना है दूध का। दूध नॉर्मल टेम्परेचर का है, बिल्कुल गर्म नहीं है और बिल्कुल ठंडा नहीं है। इसके अंदर मैंने दो क्यूब प्रोसेस चीज़ के ग्रेट कर दिए हैं। अगर आपके पास चीज़ स्लाइस हो तो आप चीज़ स्लाइस डाल देना। मेन हमारा मोटिव है कि इसको हमने ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ी बनाना है। देखिए इसके अंदर उबाला आ गया है और इसकी हमने हमने गैस सिम पे ही रखी हुई है। इसके बाद क्या डालना है, मैंने इसमें एक चम्मच बड़ा भर के मैंने इसमें Cheese sauce का डाला है। इससे इसके अंदर बहुत ही क्रीमीनेस आ जाएगी और ये बहुत ही टेस्टी हो जाएगा।
इसको अच्छे से हमने तब तक हिलाना है जब तक ये इसके अंदर प्रॉपरली मिक्स ना हो जाए। देखिए हमारी Cheese sauce इसके अंदर मिक्स हो गई है। गैस हमने यहाँ पे ऑफ़ कर देनी है और टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने इसमें पिंच सॉल्ट का मिला लेना है ताकि हमारी चीज़ और भी टेस्टी हो जाए। ये हमारी चीज़ देखिए तैयार हो गई है। इस तरह से ये बिल्कुल गाढ़ी होनी चाहिए, ना तो पतली ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी। बस ये ध्यान रखना कि आपके जो चम्मच है उसको ये कोट कर ले। तो अब हमने burger बंस ले लिए हैं। सबसे पहले मैंने एक बन के ऊपर लगा दी है बारबेक्यू सॉस। इसको अच्छे से आपने स्प्रेड कर देना है। ध्यान रखें यहाँ पे हम दो burger बंस का यूज़ कर रहे हैं एक burger बनाने के लिए। इस तरह से अच्छे से हमने इसको स्प्रेड कर दिया है। अब हमने इस पर वेजिटेबल्स रखनी है। सबसे पहले मैंने रख दिया है पतला पतला कटा हुआ प्याज, टमाटर। चाहें तो आप इसके ऊपर शिमला मिर्च भी रख सकते हो, मैंने नहीं रखी है। उसके ऊपर हमने एक पैटी रख दी है। अब हमने इसके ऊपर दूसरी जो burger का दूसरा पीस है वो रखना है। उसके ऊपर हमने लगानी है मेयोनीज़। मेयोनीज़ तो हम सबके घरों में होती ही है। अच्छे से लगाएं। अगर आप थोड़ा स्पाइसी खाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसके अंदर थोड़ी सी चिली सॉस भी मिक्स कर सकते हो, मैंने नहीं की है। इसको अच्छे से स्प्रेड कर देना है मेयोनीज़ को। उसके बाद हमने जो जो थर्ड हमारा पीस है उसके ऊपर दोबारा से बारबेक्यू सॉस लगा देनी है। बारबेक्यू सॉस जब हम लगाते हैं ना तो इसका बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। इसको एक बार ज़रूर लगाकर बनाकर देखना। उसको भी अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब हमने जो मेयोनीज़ वाला बन था उसके ऊपर दोबारा से प्याज और टमाटर प्लेस करना है और उसके ऊपर हमने बारबेक्यू सॉस वाला बन रख दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर आ, मैंने चीज़ स्लाइस लिया है, प्रोसेस्ड वाला चीज़ स्लाइस है। चाहे तो आप यहाँ पे शेडर वाला भी यूज़ कर सकते हो, चाहे तो आप यहाँ पे सैलड लीफ भी यूज़ कर सकते हो, सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके ऊपर हमने अगली पैटी रख दी है और ये हमारा लास्ट पीस है बन का। उसके ऊपर भी हमने मेयोनीज़ अच्छे से स्प्रेड कर देनी है। मेयोनीज़ आप उतनी ही लगाना जितनी कि आपको पसंद हो, मुझे तो काफ़ी पसंद है तो मैंने इस पर भर भर के लगाई थी। इसके ऊपर हमने नेक्स्ट पीस उल्टा करके रखना है। अभी हमारा ये काफ़ी बड़ा burger है तो हमें इसको सिक्योर करना पड़ेगा, नहीं तो ये बिखर जाएगा। तो मैंने एक जो साते स्टिक होती है बड़ी वाली, आप वो टूथपिक कह सकते हो, उससे इसको सिक्योर कर दिया है।
अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको एक सर्विंग प्लेट में प्लेस करेंगे जिसमें हमने इसको सर्व करना है, क्योंकि अगर हम इसके ऊपर यहीं पे Cheese sauce लगाएंगे तो वो वहीं पे सारी स्प्रेड हो जाएगी। साथ में मैंने इसके सर्व करे हैं थोड़े से लेज और थोड़े से फ्रेंच फ्राइज़। ये ऑप्शनल हैं, मुझे बहुत पसंद है तो मैंने इसके साथ में सर्व कर दिए हैं। इस तरह से करने के बाद अब हम इसका मेन चीज़ी वाला पार्ट आएगा, जो हमने Cheese sauce तैयार करके रखी थी, जो हमारी ठंडी हो गई है, चाहे तो आप इसको हल्का सा वार्म कर लेना। इस तरह से हमने ऊपर से इसके ऊपर डालते जाना है और इसको तब तक डालना है जब तक कि हमारी, मतलब ये कह लें कि जब तक आपका Cheese sauce से पेट ना भर जाए। तो इतनी हमने इसके ऊपर Cheese sauce डालनी है, या तो अपनी पसंद के हिसाब से डालनी। यकीन मानिए गाइस, आपको ये बहुत पसंद आएगा, बहुत ही डिलीशियस बनता है। एक बार ज़रूर बना कर देखना और मुझे कमेंट में बताना कि आपको कैसा लगा, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।